Everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे? आज हम करने वाले हैं the cherry tree class 6 का English literature का चैप्टर, और इस चैप्टर का ये है सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है, होप आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट ज़रूर देखा होगा, और अगर नहीं देखा है तो आई रिक्वेस्ट पहले आप फर्स्ट पार्ट देखिए, तब चैप्टर को आगे कंटिन्यू कीजिए। चलिए अब हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखो ये सारा पार्ट ना हमने फर्स्ट जो है मतलब ये सारी चीज़ें हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ ली थी, और देखते हैं हमने कहाँ तक पढ़ा था। हाँ, ये सब तो हमने पढ़ लिया था। यस, यहाँ तक हम लोगों ने कर लिया था, ठीक है। तो मैं एक सेकेंड अपना ब्रश खोल लेती हूँ। यस इट इज़। देखिए, come back when you are a butterfly he said. देखो होता क्या है यहाँ पर ना, राकेश जो होता है रिमूव करता है एक छोटा सा इंसेक्ट जो होता है, वो क्या कर रहा होता है, वो इसके ऊपर हमारी पत्ती से जो है वो खाना खा रहा होता है। कैटरपिलर होता है ना, वो पत्तियों से मलाबारी लीव से अपना खाना बना रहा होता है ना, तो वो जो है खाना बना रहा होता है। तो राकेश क्या करता है, उसको रिमूव कर देता है जल्दी से, उसको ड्रॉप कर देता है, नीचे डाल देता है on the heap of dry leaves. जो ड्राई लीव्स का हीप मीन्स जो ढेर होता है ना, वहाँ पे डाल देता है। और क्या बोलता है उस बटरफ्लाई को, नहीं उस कैटरपिलर को कि भाई come back when you are a butterfly, कि तभी वापस आना जब तुम बटरफ्लाई बन जाओगे। विंटर केम अर्ली, जो सर्दियों का मौसम होता है वो इस बार थोड़ा जल्दी आ जाता है। जब the cherry tree bent low, cherry tree जो होता है बेचारा लो हो जाता है, थोड़ा झुक जाता है। क्यों झुक जाता है भाई? With the weight of snow, क्योंकि उस वक्त विंटर में ये लोग हिली एरियाज में रहते थे, है ना, तो वहाँ पर क्या था, स्नो पड़ती थी। स्नो पड़ी पेड़ के ऊपर तो बेटा बेचारा जो पेड़ है वो झुक गया। और फाइल्ड माइस जो होते थे, जो चूहे होते थे ना ऐसे वहाँ पर घूमने वाले, sought shelter in the roof of the cottage. तो वो लोग क्या कर रहे थे कि भाई सॉट का मतलब था लुक्ड फॉर, वो ढूंढ रहे थे शेल्टर, छिपने की जगह। बाहर तो बर्फ़ पड़ गई ना, तो चूहे को भी तो ठंड लगती है ना बच्चा पार्टी। तो क्या हो रहा था कि चूहे जो थे वो भी जगह ढूंढ रहे थे ना रूफ ऑफ द कॉटेज वगैरह में। The road from the valley was block because of the ice. जो रोड थी वैली की वो भी क्या हो गई थी बच्चों, वो ब्लॉक हो गई थी, ठीक है, फॉर सेवरल डेज, बहुत सारे दिनों के लिए। There was no newspaper and this made grandfather quite grumpy. Grumpy मतलब उनको तो ना एकदम बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, गुस्से वाले हो गए थे वो दादू, क्योंकि दादू was in a habit of reading newspapers daily. लेकिन क्या हो रहा था ऐसे सिचुएशन में, क्योंकि अब बर्फ़ है, रोड ब्लॉक हो गई है, न्यूज़पेपर आ नहीं पा रहा और दादू न्यूज़पेपर पढ़ नहीं पा रहे, ठीक है। His stories begin to have unhappy endings. पहले क्या होता था, दादू की स्टोरीज की एंडिंग हमेशा हैप्पी वाली है, हैप्पी एंडिंग होती थी, लेकिन अभी क्या हो रहा था, दादू की स्टोरीज की एंडिंग गंदी वाली हो रही है, मतलब वो बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है। In February it was Rakesh birthday. फरवरी का महीना आता है, राकेश का जन्मदिन होता है। अब क्या होगा, ही वाज नाइन, और अभी देखो हमारा जो हीरो था ये राकेश जो बच्चा है हमारा, ये छः साल से होते होते अभी नौ साल का हो गया, right. And the tree was, जो पेड़ है हमारा वो कितना हो गया, ट्री वाज टू, यानी कि दो साल का पेड़ हो गया। But almost as tall as Rakesh, लेकिन दोनों की हाइट, राकेश की हाइट और पेड़ की हाइट दोनों लगभग बराबर थी।
वन मॉर्निंग एक दिन सुबह को क्या होता है when the sun came out जब सूरज निकलता है grandfather came into the garden जो दादू होते हैं वो गार्डन में आते हैं। Let some warmth get into my bones और दादू क्या कहते हैं कि भैया मेरी हड्डियों को थोड़ी सी क्या लगने दो वार्मथ धूप मिलने दो मतलब एक तरीके से गर्मी मिलने दो, किसकी? सूरज की, है ना? तो बाहर धूप में, क्योंकि पहाड़ी एरिया पे हैं, दादू बुज़ुर्ग हैं, ठंड का मौसम है तो क्या हो रहा है? अब दादू थोड़ा सा धूप सेकने के लिए बाहर आए हैं। He said वो कहते हैं कि भाई मेरी ना हड्डियों को थोड़ा सा वार्मथ मिलने दो। He stopped in front of the cherry tree वो रुक जाते हैं कहाँ पर? चेरी ट्री के सामने और स्टेयर्ड एट इट और उसको ध्यान से ऐसे घूर के देखने लगते हैं, है ना? स्टेयरिंग क्या होता है? आप घूरते हो किसी चीज़ को या देखते रहते हो, निहारते रहते हो like that for a few moments थोड़ी देर के लिए and then called out Rakesh और फिर राकेश को पुकारते हैं। कम एंड लुक आओ आओ, देखो come quickly before it falls और इससे पहले कि गिर जाए इसको देख लो। अब दादू भी एक्साइटेड है है ना? Rakesh and grandfather gazed at the tree Rakesh और उसके जो दादाजी होते हैं, वो गेज मतलब ऐसे ध्यान से देखने को बोलते हैं। वो गेजिंग करते हैं, ध्यान से देखते हैं एट द ट्री पेड़ की तरफ़ as though it had performed a miracle ऐसा लगा जैसे पेड़ ने कोई जादू कर दिया। There was a pale pink blossom पीला और थोड़ा सा गुलाबी रंग का फूल उगा था उस पर at the end of the branch ठीक है? इसलिए वो लोग इतना चौंक गए थे। जब आपके प्लांट पे भी नया नया फूल आता है तो अच्छा सा लगता है ना, एकदम एक्साइटमेंट होती है और ये फूल आ गया। And that was the same you know feeling अब द फॉलोइंग ईयर जो नेक्स्ट ईयर होता है following year means next year there were more blossoms और अगले साल तो और भी ज़्यादा जो थे वो फूल उगे उस पर एंड सडनली अचानक से the tree was taller than Rakesh अब जो था राकेश छोटा रह गया और पेड़ जो था राकेश से भी ऊँचा हो गया। पेड़ एक्चुअली जल्दी जल्दी बड़ा होता है ना, और बच्चा जो था वो थोड़ा छोटा रह गया अभी। इवन दो बल्कि क्या होता है it was less than half his age अब भाई देखो, पेड़ की एज जो है वो राकेश की एज से आधी रहे, लेकिन पेड़ का साइज़ कितना हो गया? राकेश के साइज़ से भी ज़्यादा हो गया। And then it was taller than grandpa और एक दिन ऐसा भी आया कि जो हमारा पेड़ था वो दादू से भी ज़्यादा लंबा हो गया था। Was older than some of the oak trees ठीक है? तो uh, कुछ ओक ट्रीज से भी ज़्यादा वो ओल्डर थे, लेकिन पेड़ उनसे भी ज़्यादा ऊँचा हो गया। But Rakesh had grown too अब राकेश भी बड़ा हो चुका है हमारा। He could run and jump and climb trees as well as most boys अब राकेश जो है वो रन कर सकता है, वो जंप कर सकता है, जैसे कि मोस्ट ऑफ़ द लड़के कर ही लेते हैं ज़्यादातर। And he you know read a lot of books बहुत सारी किताबें पढ़ता है। Although he still like you know listening to grandfather's tales लेकिन फिर भी आज भी उस बच्चे को अपने दादू की कहानियाँ सुनना बहुत पसंद था। इन द चेरी ट्रीज अगर हम बात करते हैं, पेड़ की bees came on bees came to feed on तो बीज जो हैं वो आती थी you know मधुमक्खियाँ आती थी पेड़ पर फ़ीड करने के लिए, यानी कि खाने के लिए, चूसने के लिए, क्या चीज़? ऑन द नेक्टर जो फूलों का रस होता था in the blossoms like blossom फूलों के लिए आ रहा है राइट तो वो जो फूलों का रस होता था उसको चूसने के लिए बीज भी आया करती थी। एंड टाइनी बर्ड्स छोटी छोटी जो बर्ड्स होती थी वो क्या करती थी? पैक्ड जैसे चोंच मारते हैं ना, उसको बोलते हैं पैक्ट करना। कहाँ मारती थी? At the blossoms and broke them off और उनको गिरा देती थी। चोंच मार मार के चिड़िया जो थी क्या करती थी? फूलों को गिरा देती थी। But the trees kept blossoming right लेकिन राइट थ्रू द स्प्रिट लेकिन जो फूल थे वो तो फुल ऑन स्प्रिट से उगे ही जा रहे थे। मौसम था ना इतना बड़ा फूलों वाला, इतना बढ़िया फूलों वाला कहना चाहिए। And there were always more blossoms than birds birds जितनी आती थी उससे ज़्यादा तो फूल उग जाते थे। The summers the summer sorry that summer there were small cherries on the trees अब इस बार समर में क्या होता है कि चेरीज थोड़ी कम होती हैं। uh, कुछ छोटी छोटी सॉरी कम नहीं होती छोटी छोटी चेरीज आती हैं। अब इस समर में चेरीज भी आई। फूल आए फिर चेरीज आई ठीक है। अब वो छोटी छोटी चेरीज आई तो क्या हुआ? राकेश टेस्टेड वन राकेश ने एक ली और टेस्ट किया एंड स्पैटेड आउट और उसको क्या किया एकदम से उसने थूक दिया। It's to सार ये तो बहुत खट्टी है he said उसने कहा कि तो बहुत ही ज़्यादा खट्टी है but the birds like them लेकिन जो चिड़िया थी उनको तो ऐसी खट्टी खट्टी पसंद आती थी स्पेशली द बिगर बर्ड्स को सच एज द बुलबुल्स हो गए या स्कारलेट मिनीवेट्स हो गए, ये बर्ड का नाम है right and they flitted and they flitted in and out of the foliage feasting on the cherries अब यहाँ पर ना कुछ वर्ड्स हैं, इनका मतलब हम यहाँ देख लेते हैं। फ्लिटेड का मतलब होता है मूव्ड लाइटली धीरे से वहाँ से निकल जाती थी and quickly from one place to you know one thing to another तो बड़ी बर्ड्स तो ऐसी करती है ना एकदम से, है ना, एक जगह रुकी और फिर क्या किया उन्होंने दे फ्लिटेड मतलब वो क्या करती थी, पहले ये बुलबुल हो गए या स्कारलेट मिनी मिनी वेट्स हो गए, ये बर्ड्स आते थे, उनको बहुत पसंद होता था, वो खाती थी और फिर क्या करती थी दे फ्लिटेड मतलब वो वहाँ से उड़ जाती थी, एकदम से इमीडिएटली चली जाती थी इन एंड आउट करती रहती थी। ऑफ़ द फ्लोएज फ्लोएज का मतलब क्या देखा the leaves of the tree of the plant यहाँ बैठती थी और बैठ के यहाँ से उड़ जाती थी। और फीस्टिंग मतलब जो फीस्ट वगैरह होती दावत वगैरह एक तरीके से करके ना अपनी खूब मज़े में पार्टी मनाती थी, वो चेरी ट्री खाती थी और मज़े में फिर से एकदम से उड़ जाती थी। On a warm sunny afternoon एक दिन क्या होता है दोपहर में when even the bees looked sleepy जबकि बीज जो वो कैसी दिख रही थी, बिल्कुल जैसे उन्हें नींद आ रही हो। Rakesh was looking for grandfather Rakesh ढूंढ रहा था दादू कहाँ गया एंड कुडंट फाइंड हिम और उसको दादू नहीं मिल रहे थे। In any of his favourite places around the house घर के आसपास राकेश ने देखा दादू कहाँ गए। जहाँ जहाँ जनरली दादू होते थे, जो उनकी फेवरेट जगहें होती थी, वहाँ दादू को ढूंढा गया, पर दादू तो वहाँ नहीं मिले। Then he looked out उसने बाहर की तरफ़ देखा।
Of the bedroom window यानी कि जो बेडरूम था उनकी विंडो से उसने बाहर देखा एंड सॉ ग्रैंडफादर दादू उनको मिल गए। कहाँ मिले भाई? क्या कर रहे थे दादू? Reclining on a cane chair under a cherry tree you know वो होती है ना आरामदायक वाली चेयर्स होती है ना, जिसके पीछे टेक वेक लगा के आप आराम से तसल्ली से बैठ जाते हो। इसी केन चेयर पर वो दादू आराम से पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। There is just the right amount of shade here दादू बोलते हैं, भाई बिल्कुल जैसी धूप you know चाहिए होती है बॉडी को या छाया जैसी चाहिए होती है शेड जैसी चाहिए होती है, वैसी शेड यहाँ पर पेड़ के नीचे है। I like looking at the leaves और दादू बोलते हैं, भाई मुझे तो पत्तियों को देखना बहुत पसंद है। You know अच्छी लगती है ना हरियाली, मज़ा आता है देखने में। दादू को भी आ रहा है। देखो ये देखो ये दादू आराम से ऐसे बैठे हुए हैं, तो चेयर पे भी नहीं बैठे यहाँ तो पिक्चर में तो ऐसे ही बैठे हुए हैं आराम से you know अभी देखिए यहाँ पर दे आर प्रिटी लीव्स ये कितनी सुंदर जो है पत्तियाँ हैं एज सेड राकेश राकेश बोलता है and they are always ready to dance if there is breeze और डांस क्या मतलब पत्तियाँ तो हिलती हैं ना, जैसे हवा चलती है ब्रीज चलती है ब्रीज कैसी हवा होती है, ठंडी ठंडी हवा जो मज़ेदार सी चलती है तो बोलते हैं कि पत्तियाँ तो उसमें एकदम से डांस करने लगती हैं। आफ्टर ग्रैंडफादर दादाजी के after grandfather had come indoor जब दादाजी अंदर आ जाते हैं, Rakesh went into the garden Rakesh वापस से क्या करता है गार्डन में जाता है। Lay down and lay down on the grass और घास पे लेट जाता है। बीनीथ द ट्री पेड़ के नीचे ही गेज्ड अप वो ऊपर की तरफ निहारता है, देखता है through the leaves at the great blue sky है ना? तो मतलब क्या कर रहा है? आसमान को निहारता है। बीच में क्या आ रही होती है? पत्ती आ रही होती है। थ्रू द लीव्स बताया ना तो लीव्स से पार वो उसको आसमान को देख रहा होता है। And you know turning on his side वो अपनी साइड बदलता है could see the mountains जब वो दूसरी तरफ देखता है तो वो माउंटेन्स को देख रहा होता है। और माउंटेन्स का क्या बताया हुआ है यहाँ पर? Striding away into the clouds जो माउंटेन्स होते हैं स्ट्राइडिंग स्ट्राइडिंग वर्ड का हमें मतलब यहाँ नीचे दे रखा होगा ज़रूर। जस्ट अ मिनट ये देखो। वॉकिंग विद लॉन्ग स्टेप्स ऐसे जैसे uh, होता है ना लंबे लंबे स्टेप करके आगे जाना तो मतलब एक तरीके से माउंटेन्स जो थे वो क्लाउड्स जो थे उनके आगे आए जा रहे थे, वो छिप रहे होंगे उसके पीछे, ठीक है? He was still laying beneath अब राकेश अभी भी वहाँ लेटा हुआ है द ट्री वहाँ बीनीथ द ट्री मतलब पेड़ के नीचे। When the evening shadow crept across the garden जब शाम की छाया जो है वो गार्डन में पड़ती है। Grandfather came back and sat down beside Rakesh अब दादू आते हैं और देखो ये दादू जो है ये पोते के बगल में आकर इस तरह से बैठ जाते हैं। दोनों बहुत हैप्पी हैं। Beside Rakesh and they waited in silence until it was dark अब दोनों बैठ जाते हैं एक दूसरे के पास you know और उसके बाद वो इंतज़ार करते हैं साइलेंस का, शांति का अंटिल इट वॉज़ डार्क There are so many trees in the forest बहुत सारे पेड़ हैं फॉरेस्ट में, राकेश बोलता है said Rakesh. What is so special about this tree and why do we like it so much दादू, मुझे समझ नहीं आ रहा, भाई जंगल में तो बहुत सारे पेड़ हैं, हमें यही पेड़ क्यों इतना पसंद है है ना? और क्यों हमें इतना प्यारा लगता है? तो we planted it ourself said grandfather तो दादू बच्चे को समझाते हैं कि बेटा ये पेड़ हमने खुद लगाया है राइट और जो चीज़ हम खुद लगाते हैं ना, वो तो हमारे लिए हमेशा ही स्पेशल होती है। That is why it is special और क्योंकि हमने इसे खुद लगाया इस वजह से ये स्पेशल है। जस्ट वन स्मॉल सीड केवल एक ही बीज सेड राकेश बोलता है। And he touch the smooth bark of the tree होता है एक फीलिंग के साथ आप महसूस करो, आप पेड़ का जो बार्क है, जो ये वाला एरिया है, मैं बताती हूँ आपको ये वाला। ठीक है तो ये बार्क को आप टच करो, टच करके ऐसे अपने आप से बोलो कि बस एक सीड था जो मैंने लगाया था, और टच करके उसको अपने अंदर महसूस करो कि देखो कितना you know that had grown ये कितना बड़ा हो गया। तो ऐसा ही बच्चा भी कर रहा है, वो फील कर रहा है उसे छू छू के कि मैंने एक बीज बोया था, एक छोटा सा बीज था, और देखो कितना ज़्यादा ये बड़ा हो गया। He ran his hand along the trunk जैसे आप हाथ नहीं घुमाते पेड़ की ट्रंक पे ऐसे गोल गोल सा, उसके आसपास घूमते हुए अपना हाथ ऐसे फेरते हो, इसको बोल रहे हैं। ठीक है along the trunk of the tree and put his fingers to the tip of the tip of a leaf और उसकी फिंगर्स को वो टिप ऑफ अ लीफ पे ऐसे थोड़ा सा फहराता है। आई वंडर मैं चौंकता हूँ ही विस्पर्ड वो धीरे से बोलता है is that what it feels to be God क्या यही फीलिंग भगवान की भी होती होगी? क्योंकि देखो, मैंने एक पेड़ उगाया तो मैं मैं इतना ज़्यादा खुश हो गया उसको देख के। मुझे इतना अच्छा महसूस हो रहा है। तो क्या भगवान जिसने सारी सृष्टि बनाई है, उसको भी इतना ही अच्छा लगता होगा ऐसा बना के? अब यहाँ पर फिनिश होता है हमारा चैप्टर ये कुछ इन्फॉर्मेशन है हमारे राइटर के बारे में। आप लोग पढ़ लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then love you all and bye bye.